हे गाइस welcome back और आज हम बात करें इटालियन मैन्युफैक्चर की एक ऐसी Electric Scooter जिसने EICMA में पूरा का पूरा तबाही मचा कर रखा है। इस गाड़ी का नाम है Lambretta और वैसे भी नाम से समझ में आ रहा है ये इटालियन गाड़ी है और इटालियन मैन्युफैक्चरर ने इस गाड़ी को EICMA 2023 में शोकेस किया है। हालांकि ये एक प्रोटोटाइप गाड़ी है लेकिन इसका ऑलरेडी एक मॉडल है, यानी वर्जन 1 ऑलरेडी अवेलेबल है इटालियन मार्केट में और उसको सेल भी किया जाता है। काफी समय पहले ये चर्चा भी हुई थी इस गाड़ी को इंडिया में लाया जाएगा, लेकिन वो चीज एक समय के बाद खत्म हो चुकी थी क्योंकि company ने खुद नहीं बोल दिया था कि हम इस गाड़ी को इंडिया में लॉन्च नहीं करने वाले अभी के टाइम में, क्योंकि वो मार्केट उतना डेवलप्ड नहीं है। लेकिन राइट now India में जो मार्केट है, जो electric व्हीकल का मार्केट है, वो काफी अच्छा पोटेंशियल ग्रैब कर चुका है और इंडिया के काफी ज्यादा नाम चल रहा है पूरे वर्ल्ड में। तो ऐसे में काफी कंपनियां इंडिया में अपनी गाड़ियों को या अपनी चीजों को सेल करने का सोच रही है। वैसे मैं बात कर दूं, ये Lambretta जो गाड़ी है ये एक फ्यूचरिस्टिक डिजाइन के साथ आती है। हालांकि इसमें फ्यूचरिस्टिक डिजाइन के साथ एक रेट्रो लुक का भी एक थीम देखने को मिलता है, जैसे कि यहाँ पे हेडलाइट देखेंगे या उसका पूरा स्टाइल देखेंगे, एक रेट्रो फीलिंग प्रोवाइड करता है। इसका जो रियर एंड है वो उतना ही इंप्रेसिव है, पूरा का पूरा जो बॉडी है वो लिफ्ट अप हो जाता है। अब वो क्यों होता है which I don't know, but company ने ऐसा कुछ बनाया है फ्यूचरिस्टिक, वैसा कुछ देखने को मिल रहा है। मिड ड्राइव मोटर है, बेल्ट ड्राइव के साथ चलती है गाड़ी। रियर का जो टायर है वो 12 इंच का है और काफी रेडियल भी है, company कह रही है। फ्लैट फ्लोर बोर्ड के साथ अच्छी खासी बैटरी देखने को मिलती है, परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा है, Range भी एज पर Electric Scooter अच्छा खासा ये गाड़ी निकाल के दे देती है। इसका जो Top Speed है 110 किलोमीटर पर आवर और यहाँ पे जो Range निकालती है company एक्चुअल Range आईडी से नहीं 127 किलोमीटर, क्योंकि यहाँ पे जो बैटरी यूज की गई है 4.6 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी और इतना मैसिव बैटरी के साथ परफॉर्मेंस विथ Range निकाल रही है ये गाड़ी। तो ये गाड़ी काफी अच्छी है, मतलब इन अ सेंस बताया जाए तो डिजाइन वाइज तो काफी अच्छी है, साथ में परफॉर्मेंस भी है और साथ में यहाँ पे बैटरी के साथ Range भी अच्छी खासी प्रोवाइड कर रहे हैं। फ्रंट का जो सस्पेंशन है वो लिंक्ड सस्पेंशन है। अब लिंक्ड सस्पेंशन मैं आपको बता देता हूँ, पहले के टाइम में आपने चेतक देखी है, वो चेतक में जैसा सस्पेंशन है, जैसे अभी के टाइम में electric चेतक है, जैसा उसमें फ्रंट का सस्पेंशन है वैसे ही कुछ सस्पेंशन उन्होंने इस वाले Electric Scooter में यूज किया है Lambretta में। यहाँ पे जो रियर में जो सस्पेंशन है वो भी मोनोशॉक सस्पेंशन प्रोवाइड किया गया है। हालांकि इसकी जो प्राइस होगी ये कुछ भी डिस्कस नहीं की गई है। सबसे बड़ा सवाल आप लोग को यही होगा कि यार चलो ये सारी चीज तो तुम बता रहे हो, अच्छी बात है, बट क्या ये इंडिया में आएगी? तो अभी नहीं आएगी, लेकिन आने वाले समय में ये जरूर आएगी, क्योंकि Lambretta के बारे में ऑलरेडी 2 साल पहले बताया जा रहा था कि ये company इंडिया के अंदर अपने बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए काफी ज्यादा सोच रही है, लेकिन उसके बाद से इतना कुछ कहानी आया नहीं और उतना ज्यादा इंडिया का electric व्हीकल इंडस्ट्री डेवलप नहीं हुआ। लेकिन अब जो पिछले 1.5 साल से जो डेवलप्ड हुआ है वो काफी मैसिवली डेवलप्ड हुआ और सेल्स फिगर भी हर company के अच्छे खासे हो रहे हैं। ऐसे में एक नोन company जिनकी अच्छी खासी गाड़ी है, क्वालिटी प्रोडक्ट बेचती है, वो अगर इंडिया में आती है तो उनकी गाड़ी की कीमत ज्यादा होगी बट क्वालिटी प्रोडक्ट भी होगा। तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि company कैसे अपनी गाड़ी को इंडिया में एक्सपोर्ट करेगी या यहाँ पे बनाएगी और यहाँ पे सेल करेगी, वो देखने वाली बात है। क्योंकि गोगोरो भी काफी समय से ट्राई कर रहा है बट उनको भी अभी कम से कम एक साल लग चुका है, बट अभी तक कोई भी फुल प्रूफ प्लानिंग के साथ नहीं आया है कि वो गाड़ी कैसे इंडिया में सेल करेंगे, कहाँ डेवलप करेंगे। अभी सिर्फ पार्टनरशिप चल रही है गोगोरो company की। तो ये एक लंबा प्रोसेस है जो हर company को करना पड़ेगा, तो वो लंबा प्रोसेस होने में भी काफी समय है। तो इस company को इंडिया में आने में लगभग दो से ढाई साल है, लेकिन आएगी तो एक हेल्दी कंपटीशन होगा इंडियन मार्केट में। वैसे बाइक कैटेगरी में भी आपने देखा होगा बाहर की company आती है, अपनी गाड़ी को सेल करती है और ठीक ठाक कंपटीशन देती है। और ऐसे में जो इंडियन कंपनियां हैं वो भी अच्छे खासे आर एन डी करती है, उस गाड़ी के इक्विवेलेंट अपनी गाड़ी को डेवलप करते हैं। सो गाइस आज के वीडियो बस इतना ही था। Thank you so much for watching this video. Video चलो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं, और किसी चीज पे अपडेट दिए तो जरूर बोलिए, कमेंट करके बताइए, मैं जरूर उस पर ट्राई करूंगा कि वीडियो बना के आपको बता सकूं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।